Hello everyone, acs आओ Chemistry सीखें आप सभी का स्वागत है। लास्ट वीडियो में डिस्कस कर रहे थे नीट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में। तो लास्ट ईयर हमने जो है सात से आठ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किए थे दो हज़ार उन्नीस के पेपर के। तो इसी, इस वीडियो में भी हम इस जो है आगे वाले क्वेश्चन जो है डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मैं आप देखिए, देखिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन क्या है, the structure of intermediate A in the following reaction is. ये एक रिएक्शन गिवन है, इसमें क्या है इंटरमीडिएट ए का स्ट्रक्चर बताना है कि क्या स्ट्रक्चर होगा। यहाँ पे ऑप्शन हमें गिवन है ये वाले, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं क्या चीज़ है। देखिए यहाँ पे क्या है, क्यूमिन है, ठीक है। ये क्या है क्यूमिन, मतलब बेंजीन रिंग के ऊपर यहाँ पे सी एच, साथ में यहाँ पे सी एच थ्री और सी एच थ्री, ये क्या है हमारे पास क्यूमिन। और अगर हम क्यूमिन के ऑक्सीडेशन कर दें, ठीक है, तो हमारे पास क्या बनता है क्यूमिन हाइड्रोपरोक्साइड। और उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है देखते हैं। मतलब यहाँ पे सिंपल क्यूमिन में ओ टू ऐड किया, यानी कि क्यूमिन की ऑक्सीडेशन की हुई है। और अगर मैं क्यूमिन की ऑक्सीडेशन कर दूँ और उसका जो स्ट्रक्चर होगा वो क्या होता है, देखिए यहाँ पे C H three, C H three यहाँ पे बनता है, इसमें ओ टू जो है ऐड हो जाता है और ये बन जाता है क्यूमिन हाइड्रो परऑक्साइड, ठीक है। और ये जो है ओ टू के ऐड करके बनेगा। उसके बाद अगर हम इसकी एसिडिक हाइड्रोलिसिस करते हैं, एच प्लस एच टू डाल के इसकी एसिडिक हाइड्रोलिसिस करते हैं, तो हमारे पास एक बनता है फिनोल और साथ में एक बनता है acetone, C H three C O C H three, ठीक है। तो इसका क्या आंसर आ जाएगा, इस क्वेश्चन का आ जाएगा ये बना cumene hydroperoxide, C H three C O O H hydroperoxide बनेगा, इसका जो है फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। सेकंड और थर्ड ऑप्शन इसका नहीं होगा। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में गिवन है फॉर द सेल रिएक्शन, हमें एक सेल रिएक्शन गिवन है यहाँ पे, ठीक है। Two F E three plus plus two I minus giving two F E two plus plus I two, और इसमें क्या हमें ई नोट वैल्यू गिवन है उस सेल की जीरो पॉइंट टू फोर वोल्ट और टेम्परेचर की दो सौ अट्ठानवे केल्विन। हमें क्या निकालना है, standard Gibbs free energy, Gibbs free energy निकालनी है। तो हमें पता है जो डेल्टा जी नोट है, delta G naught is equal to minus N F E naught, ठीक है। मैंने electrochemistry के ऊपर वीडियोस भी डाली हुई हैं, तो उसमें भी इस कंसेप्ट के ऊपर जो है वीडियो है, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं अगर आपको और डिटेल में जानना है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो सेल रिएक्शन होगी एनोड, एनोड पे होती है oxidation, oxidation is defined as loss of electron. तो यहाँ पे क्या होगा, जो एफ ई थ्री यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है वो क्या कर रहा है, आई माइनस क्या कर रहा है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लॉस करके क्या बना रहा है, आई टू बना रहा है, ठीक है। टू आई माइनस यहाँ पे क्या कर रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन लॉस करेंगे और आई टू को बनाएंगे। और कैथोड, कैथोड पे reduction, reduction is defined as gain of electron. Cathode भी कर रहा है दो आयरन थ्री प्लस क्या कर रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन को खा रहे हैं और यहाँ पे two F E two plus बना रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हमें क्या डेल्टा जी नोट निकालना है, स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी निकालनी है। तो देखो delta G naught is equal to minus N F E, N क्या है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, एफ क्या है फैराडे पे कितना चार्ज होता है। तो हम जो फैराडे का चार्ज मान के चलते हैं कहते हैं nine six five double zero coulomb per mole. ये जो है वन फैराडे पे चार्ज होता है। तो एफ की वैल्यू क्या आ जाएगी, छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम पर मोल, ठीक है। और यहाँ पे एन की वैल्यू आएगी दो, एन होता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे रिएक्शन में जो है दो इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हैं। आप ऐसे इस रिएक्शन को देख के नहीं बता सकते इसमें कितने इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है, उसके लिए आपको एनोड और कैथोड में पहले रिएक्शंस लिखनी पड़ेगी और उसके बाद आपको बताना पड़ेगा यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हैं। यहाँ पे जो है दो इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हैं। तो अगर मैं बात करूँ डेल्टा जी नोट की, डेल्टा जी नोट क्या आएगा, माइनस टू इंटू एफ क्या है छियानवे हज़ार पाँच सौ गुना ई नोट की वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट टू फोर। तो डेल्टा जी नोट क्या आ जाएगा यहाँ पे minus zero point four eight into छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम, ठीक है। और अगर मैं इसको सोल्व करूँ तो ये सोल्व करके आएगा four six three two zero, हाँ ये आ जाएगा minus four six three two zero joule per mole, ठीक है। और अगर इसको किलो जूल में कन्वर्ट करूँ तो क्या आ जाएगा forty six point three two minus forty six point three two kilo joule per mole. और ये इसका जो है डेल्टा जी नोट की वैल्यू आ जाएगी और ये जो है ऑप्शन मतलब नंबर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे पूछा हुआ है कि pH of a saturated solution of calcium hydroxide, calcium hydroxide का सैचुरेटेड सॉल्यूशन, ठीक है, उसकी पीएच दे रखी है नो, उसका सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट बताना है केएसपी क्या होगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की, केएसपी भी निकालनी है अब। तो सिंपल देखिए आपको यहाँ पे सिंपल करते हैं इसको, देखो यहाँ पे क्या पीएच दे रखी है किसी सॉल्यूशन की नो, अगर पीएच नो है तो उसकी पीओएच कितनी होगी फोर्टीन माइनस नाइन यानी कि फाइव, ठीक है, क्या हो जाएगी पीओएच। और आप लोगों को पता है कि पीएच या पीओएच क्या होता है minus log of H ion या फिर minus log of O H ion. तो इसकी वैल्यू क्या है फाइव, यहाँ पे minus log of O H ion की वैल्यू फाइव है, तो यहाँ पे ओ एच आयन की कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी ten to power minus five, यहाँ पे जो है ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन हो जाएगी। हमें क्या निकालना है, के एस पी निकालना है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का। अगर यहाँ पे लिखूँ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का अगर मैं देखूँ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कैसे ब्रेक होता है, calcium two plus plus two O H minus, ये जो है इसकी रिएक्शन होगी जिससे ब्रेक होगा, ठीक है। और अगर मान लेते हैं यहाँ पे कैल्शियम, इसका के एस पी निकालने के लिए, ठीक है, के एस पी क्या होगा इसका, कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन इंटू ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन का स्क्वायर, ये होगा जो है इसका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का के एस पी ऐसे निकलेगा। तो हमें इसके लिए क्या चाहिए, ओ एच आयन की कंसंट्रेशन चाहिए और साथ में कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन चाहिए। ओ एच आयन की कंसंट्रेशन तो हमारे पास आ गई, अब कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन कैसे निकालेंगे वो देखो, देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे टू ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन और कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन कैसे आएगी, तो यहाँ पे देखिए कैल्शियम प्लस टू यानी कि अगर एक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से, ठीक है, ten to power minus five जो है ओ एच आयन की कंसंट्रेशन आ रही है, तो कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, जहाँ पे ये दो बन रहे हैं वहाँ पे एक बन रहा है ना, यानी कि ये कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन क्या होगी, ten to power minus five divide by two, ये जो है कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन हो जाएगी। लॉजिकली सोचो ना, देखो जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड टूट रहा है तो यहाँ पे दो ओ एच माइनस बन रहे हैं और टोटल ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन क्या है ten to power minus five, और साथ में जो कैल्शियम प्लस टू बन रहा है वो खाली एक बन रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है अगर यहाँ पे एक कैल्शियम प्लस टू बन रहा है तो उसकी कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन क्या आ जाएगी, उसके डिवाइड में टू, है ना। तो यहाँ पे इन दोनों की कंसंट्रेशन अगर मैं के एस पी निकालूँ, के एस पी क्या होगा, कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन है ten to power minus five divide में two into calcium O H minus की concentration ten to power minus five का स्क्वायर। तो अगर इसको हम सोल्व करें के एस पी क्या आ जाएगा, one by two into ten to power minus fifteen, ठीक है। वन बाई टू को हम क्या लिख सकते हैं, के एस पी क्या होगा, zero point five into ten to power minus fifteen. जो इसका सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट आ जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, ठीक है। अगर पी एच नो दे रखी है तो उसका आ जाएगा zero point five into ten to power minus fifteen, यानी कि ऑप्शन ये वाला जो है करेक्ट हो जाएगा, zero point five into ten to power minus fifteen आ जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें गिवन है conjugate base of Bronsted acid, ठीक है। यहाँ पे एक ब्रोंस्टेड एसिड है, सॉरी हाँ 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 ब्रोंस्टेड एसिड है, उसका कंजुगेट बेस बताना है क्या होगा। एच टू और एच एफ जो है दो दो ब्रोंस्टेड एसिड हमें दे रखे हैं। तो देखिए तो क्या होता है, देखो जो ब्रोंस्टेड एसिड होते हैं आप लोगों को पता है, ठीक है, मैंने एसिड और बेस की पूरी पूरी वीडियो पूरी प्लेलिस्ट है, तो उसमें मैंने बताया था कि ब्रोंस्टेड के अकॉर्डिंग एसिड क्या होगा, एसिड वो होगा जो एच आयन को ऐड कर देगा और बेस क्या होगा जो एच आयन को एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। तो इसने क्या कहा ब्रोंस्टेड के अकॉर्डिंग, ब्रोंस्टेड ने क्या कहा था कि मान लो कोई एसिड है, जैसे कि मैं मान लो एग्जाम्पल एच टू ही लेता हूँ, ठीक है। एच टू क्या है, एक एसिड है, ठीक है। तो एसिड क्या, जब एसिड एच आयन को डोनेट कर देगा और उसके बाद क्या बनेगा, O H minus plus H plus बनेगा। तो एच आयन को डोनेट करने के बाद जो स्पीसीज बची वो उसका क्या होगी, ब्रोंस्टेड बेस, ठीक है। इसको हम कह देंगे कंजुगेट बेस, इसको कह देंगे इसका ये क्या है, इसका कंजुगेट बेस, ठीक है। मतलब एच टू क्या है, एच आयन रिलीज डोनेट करने के बाद जो स्पीसीज बची वो उसका बना है कंजुगेट बेस। ऐसी अगर मैं बात करूँ सेकंड एसिड की मैं एच एफ, तो एच एफ जो है एक एसिड है। अगर एच एफ के एसिड के बेस की बात करूँ तो अकॉर्डिंग टू ब्रोंस्टेड लोरी अगर एच एफ में जो एच आयन है अगर वो लॉस कर दें और बाद में जो बचने वाली स्पीसीज है यानी कि जो एफ नेगेटिव बचेगा वो क्या होगा, उसका कंजुगेट बेस, ठीक है। तो हमें क्या बताना था, एच टू और एच एफ दो ब्रोंस्टेड एसिड्स दे रखे थे, उसका हमें कंजुगेट बेस बताना है, तो क्या आएगा, ओ एच माइनस और एफ नेगेटिव, ठीक है। ये ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है, ये मतलब कोई भी ऑप्शन नहीं होगा, तो इसको आंसर आ जाएगा ओ एच माइनस और एफ नेगेटिव जो है इसका ऑप्शन आ जाएगा, ये जो है इसके कंजुगेट बेस होंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में गिवन है अंडर आइसोथर्मल कंडीशंस, यहाँ पे गिवन है आइसोथर्मल कंडीशन। आइसोथर्मल कंडीशन का मतलब क्या है, जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर क्या होगा यहाँ पे कांस्टेंट होगा, ठीक है। Under isothermal condition a gas at 300 kelvin expands from 0.1 litre to 0.25 litre against constant external, यहाँ पे प्रेशर गिवन है दो बार। Work done by the gas ठीक है, गैस के द्वारा क्या वर्क डन होगा वो हमें निकालना है। तो यहाँ पे देखिए work done by the gas है, वर्क डन कैसे होता है, work done by the gas is equal to minus P delta V. Work done का फॉर्मूला होता है माइनस पी डेल्टा वी, ठीक है। तो अब हम देखते हैं डेल्टा वी कितना है यहाँ पे। डेल्टा वी क्या मतलब चेंज इन वॉल्यूम, वॉल्यूम कहाँ से कहाँ तक चेंज हो रहा है, zero point two five litre से जीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो अगर मैं डेल्टा वी निकालूँ, डेल्टा वी क्या आएगा, zero point two five minus zero point one यानी कि zero point one five L, ये आ जाएगा डेल्टा वी। और प्रेशर में गिवन है, प्रेशर कितना है दो, टू बार, तो डब्ल्यू क्या आ जाएगा, डब्ल्यू इज इक्वल टू में two minus two into zero point one five, ठीक है। डब्ल्यू की वैल्यू आ जाएगी माइनस जीरो पॉइंट थ्री, किस में आएगी, एल बार में, ठीक है। यहाँ पे देखो टू लीटर बार था और यहाँ पे वन एल था ना, ये एल था, इसकी यूनिट बार थी, तो आएगी W is equal to zero point three L bar. और हमें यहाँ क्वेश्चन में गिवन है कि one litre bar is equal to hundred joule, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे डब्ल्यू इज इक्वल टू में minus zero point three into hundred, litre bar की जगह क्या आ जाएगा जूल, तो डब्ल्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी थर्टी माइनस थर्टी जूल, तो यहाँ पे जाएगा इसका फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा, डब्ल्यू वैल्यू क्या आएगी माइनस थर्टी जूल, ठीक है। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है, ये देखिए the mixture of that form maximum boiling azeotrope is, मतलब वो मिक्सचर जो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप बनाएगा वो बताना है कौन सा होगा इन सब में से, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे गिवन क्या है, यहाँ पे क्या है कि मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप, ठीक है। आप लोगों ने राउल्ट्स लॉ पढ़ा होगा सॉल्यूशन चैप्टर में, राउल्ट्स लॉ के अकॉर्डिंग दो चीज टाइप के सॉल्यूशन होते थे, एक वो जो positive deviation of Raoult law show करते थे और एक वो जो negative deviation of Raoult law show करते थे। और यहाँ पे क्या था, जो सॉल्यूशन मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप बनाएंगे वो जो है नेगेटिव डेविएशन शो करते थे राउल्ट लॉ में, ठीक है, नेगेटिव डेविएशन शो करते थे किसमें, राउल्ट्स लॉ में। और राउल्ट लॉ में नेगेटिव डेविएशन शो करने का मतलब क्या था, इसकी एक प्रॉपर्टी थी कि इसमें क्या, अगर कोई सॉल्यूशन मान लो ए ए और ए बी बी है और इनसे बना ए बी, तो इसका मतलब क्या था राउल्ट लॉ में नेगेटिव डेविएशन शो करने का मतलब the solution formed after the mixing, इसकी इंट्रैक्शन जो इनके बीच की फोर्सेज होंगी, जिसके बीच की इंट्रैक्शन होगी वो ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू मतलब जहाँ से मिलके बना है, यानी कि वो solution maximum boiling azeotrope show करेंगे जब जो मिक्स होने के बाद जिसकी इंट्रैक्शन यानी कि जिसमें जो है स्ट्रॉन्ग इंट्रैक्शन होगी, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे इन दोनों में क्या होगा, ठीक है। पहले यहाँ पे सभी देखते हैं, इथेनॉल और वाटर, यहाँ पे भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, यहाँ पे भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, ठीक है। एसीटोन और कार्बन डाइसल्फाइड, यहाँ पे एसीटोन और कार्बन डाइसल्फाइड में ऐसा कुछ मतलब वो नहीं होगा, कोई इंट्रैक्शन नहीं होगी खास। हेप्टेन और ऑक्टेन दोनों एक जैसे सोल्यूशन है, तो ये तो मतलब आ, बिल्कुल आइडियल बिहेवियर शो करेंगे, तो ये तो आएगा नहीं इसका, ठीक है। वाटर और नाइट्रिक एसिड देखते हैं, वाटर में भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, ठीक है। और अगर नाइट्रिक एसिड में वैसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होती, मतलब एक्सटेंट ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बहुत कम है, जब ये वाटर और नाइट्रिक एसिड मिक्स कर देंगे तो इन दोनों में हाइड्रोजन बॉन्डिंग का एक्सटेंट जो है वो काफ़ी बढ़ जाएगा, ठीक है, जब इन दोनों को मिक्स कर देंगे फिक्स मतलब प्रोपोर्शन में, तो उनके बीच जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग का एक्सटेंट है वो बढ़ जाएगा। यानी कि यहाँ पे जो है अगर मैं फोर्थ केस की बात करूँ, वाटर और नाइट्रिक एसिड के केस में, वाटर एच टू ओ और एच एन ओ थ्री के केस में बात करूँ तो इस केस में क्या, जब ये मिक्स करेंगे हम इसको तो इन दोनों के बीच की इंट्रैक्शन ज़्यादा होगी, ठीक है, इन दोनों के बीच में जो इंट्रैक्शन होगी वो ज़्यादा होगी as compare to simple water और सिंपल एच एन ओ थ्री के। यानी कि अगर इंट्रैक्शन ज़्यादा है तो ये नेगेटिव डेविएशन शो करेंगे, नेगेटिव डेविएशन शो करेंगे तो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप जो है वाटर और नाइट्रिक एसिड का सोल्यूशन बनाएंगे। तो इसका ऑप्शन क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा, ठीक है। ये जो है वाटर और नाइट्रिक एसिड मिलकर क्या बनाएंगे, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप बनाएंगे, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन है, अमंग द फॉलोइंग, या हाँ, among the following the reaction that proceeds through an electrophilic substitution reaction, यानी कि इसमें से आप लोगों को ये बताना है कि कौन सी जो है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन से जाएगा, कौन सी रिएक्शन जो है जिसमें इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होगी। तो देखते हैं, देखिए ध्यान से, अगर मैं पहले फर्स्ट वाले को छोड़ देता हूँ, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट वाले में क्या होगा मैं बताता हूँ आपको। सेकंड वाले में देखो सी एल टू और यूवी लाइट, और सिंपल अगर देखें आप यहाँ पे रिएक्टेंट है प्रोडक्ट है, तो यहाँ पे क्या सब्स्टिट्यूशन नहीं हो रही, यहाँ पे एडिशन रिएक्शन हो रही है, जो सी एल टू है हर एक डबल बॉन्ड के थ्रू ऐड हो रहा है, यानी कि सेकंड ऑप्शन तो नहीं है, ठीक है। आप लोगों को ना एग्जाम में ठीक आंसर निकालने के साथ साथ आप लोगों को गलत आंसर को काटना भी आना चाहिए, ठीक है, कि गलत आंसर कैसे हम काट सकते हैं, ठीक है, वो भी बहुत जरूरी होता है। तो अब बात करता हूँ मैं सी एच टू ओ टू और एच सी एल के केस में। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ओ एच को रिप्लेस हो रहा है सी एल से, यानी कि सी एल नेगेटिव क्या कर रहा होगा, इस सी एच टू पे अटैक कर रहा होगा, यहाँ से ओ एच निकल रहा होगा, यानी कि सी एल अगर मैं नेगेटिव की फॉर्म में बात करूँ तो क्या होता है न्यूक्लियस लिविंग स्पीशीज, यानी कि न्यूक्लियोफाइल, ये जो है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, ठीक है। तो ये रिएक्शन भी नहीं होगी, हमारे पास तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पूछी है। थर्ड में बात करता हूँ, हमारे पास रह गए फर्स्ट ऑप्शन एक फोर्थ ऑप्शन रह गए, ठीक है। थर्ड रिएक्शन क्या है, N two C L benzene diazonium chloride, जब सी टू सी एल टू डालेंगे तो सी एल बनेगा। ये जो है सैंडमेयर रिएक्शन है, ठीक है। ये जो है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है इस रिएक्शन का, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है, तो मतलब ये रिएक्शन भी नहीं होगी, बचा फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। और फर्स्ट ऑप्शन है भी सही, देखो क्या होता है इलेक्ट्रोफाइलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, यहाँ पे क्या होता है सी एल क्या होगा, सी एल यहाँ से एक एच को, यहाँ से एक एच को सी एल रिप्लेस कर देगा, ठीक है, और यहाँ पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होगी। अब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कैसी होगी वो देखते हैं ध्यान से, मतलब होने को तो आप कह सकते हो कि न्यूक्लियोफिलिक होती नहीं, क्या होता है इसमें, इसका अगर मैं मैकेनिज्म की बात करूं, ठीक है, तो पहले क्या होगा सी एल टू जो है कंबाइन करेगा A L C L three के साथ, और यहाँ पे क्या बनाएगा A L C L four plus C L, ठीक है, A L C L four minus बनेगा प्लस में सी एल पॉजिटिव बनेगा। ये जो सी एल पॉजिटिव बनेगा ये एज अ इलेक्ट्रोफाइल काम करेगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन लिविंग स्पीसीज इलेक्ट्रोफाइल काम करेगा, सब्स्टिट्यूट करेगा। तो देखो यहाँ पे क्या है, मान लो बेंजीन रिंग है ये, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ, सिंपल यहाँ पे भी हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन तो हर एक उस पर है ना, तो क्या करेगा सी एल पॉजिटिव क्या करेगा, सी एल पॉजिटिव यहाँ पे अटैक करेगा, ठीक है, और यहाँ से मतलब इस पर अटैक करेगा इस, और यहाँ पे जो ऐड हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे क्या एक साइड हो जाएगा सी एल ऐड, इस बॉन्ड पे अटैक करेगा, ठीक है, एक साइड जो है सी एल ऐड हो जाएगा और एक साइड जो है पॉजिटिव चार्ज चला जाएगा। यहाँ पे एक साइड जो है यहाँ पे एच है, यहाँ पे एक साइड सी एल ऐड हो गया, यहाँ पे एक साइड पॉजिटिव चार्ज चला गया, ठीक है। अब ये जो पॉजिटिव चार्ज है रेजोनेंस स्टेबलाइज स्ट्रक्चर है, तो यहाँ पे मतलब अगर मैं बात करूँ इस स्ट्रक्चर के रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होगा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ चला जाएगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ चला जाएगा, ठीक है, यहाँ पे एच है, सी एल है और ये डबल बॉन्ड यहाँ है, तो ऐसी फर्दर ये जो है आगे रेजोनेंस स्टेबलाइज स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो फाइनल स्टेज में क्या होता है, यहाँ पे, यहाँ पे जो एच है, ठीक है, एच क्या करेगा, अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट स्टेप में, यहाँ पे, यहाँ पे एच भी है, यहाँ पे सी एल भी है, ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे है, ठीक है, डबल बॉन्ड यहाँ पे है, तो यहाँ पे क्या करेगा, जो एच है, एच अपने इलेक्ट्रॉन यहाँ देगा, ठीक है, और as a H positive loss हो जाएगा। तो यहाँ पे जो कंपाउंड बनेगा वो बनेगा कुछ इस टाइप से, यहाँ पे होगा सी एल, ठीक है। यहाँ पे देखो इलेक्ट्रोफाइल आया, इलेक्ट्रोफाइल ने आगे इलेक्ट्रॉन स्पेस आगे सब्स्टिट्यूट किया, तो ये क्या है, एक एग्जांपल है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में जो आंसर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, फर्स्ट जो है इसका आंसर होगा, ठीक है। तो आज हम इतना ही डिस्कस करेंगे इन वीडियोस में, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है। इसके बाद इसकी एक 2019 के पेपर की दो वीडियोस और आएंगी, उसमें हम ऑलमोस्ट सभी कम, क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद जो है फिर 2018 के पेपर को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thanks for watching.